ग्वालियर के जायरोग अस्पाताल में आज AC का कमपेसर फटने से लगी आग में एक व्यक्ति की मौत हो गई ये आग आज सुबह ICU वार्ड में लगी जहां पहले से ही गंभीर मरीज भरती थे और ऐसे मौकों पर इनको वार्ड से आटाना आसान नहीं था आग के हाथसे के बाद बाकी मरीजों की हलत और बिगड़ गई है पहशासन ने अब इस बड़ी लापरवाही के जांच के आदेश दिये हैं वैसे शुरुआती जांच में ही कई मामलों में गंभी लापरवाहीयां पाई गई हैं क्या है ये पूरा मामला देखिए इस स्पोर्ट में ग्वालियर चंबल संभाग के सबसे बड़े जयार रोग ये अस्पताल में आज बड़ा हाथसा हुआ ग्वालियर के ट्रामा सेंटर के आईसियो वार्ड में करीब दस मरीज भरती थे तब ही अचानक शौर्ट सरकिट हुआ, एसी में आग लगी और देखते ही देखते आईसियो में धुआ भर गया आनन फानन में मरीजों को शिफ्ट किया जाने लगा, इस बीच वो हुआ जो नहीं होना था वेंटिलेटर पर रखे एक कंभीर मरीज ने दम तोर दिया बज़े से इस आईसियो में आग लगी है, इसमें लगवग दस मरीज भरती थे और वो गंबी रूप से भरती थे जैसे ही आग लगने की घटना यहां पर पता लगी तो भगदन मच गई और उसके बाद यहां पर जो मरीज भरती थे उनको सुरच्चित बाहर निकाला गया है वो बताय जा रहा है कि एक मरीज की हालत गंबीर थी, जब मरीज को यहां से बाहर सिप्ट किया गया तो उसकी मौत होगी ट्रामा सेंटर आईसीओ के एसी का कंप्रेसर पाइप फट जाने से यहाथसा हुआ है करमचारियों ने फायर उपकरंट से तदकाल आग बुझाने का काम शुरू किया लेकिन तब तक फॉल सीलिंग और एक बेड आग पकड़ चुका था और धुएं के कारण दस मरीजों का दम खुटने लगा घटना के वक्त आईसीओ में दस मरीज भरती थे जिन में से साथ की हालत गंभीर बताई जा रही है एक मरीज की मौत हुई है वहीं पूरे ट्रामा सेंटर में कुल 48 मरीज भरती है इस हादसे में शिफपुरी के 55 साल के आजाद खान की मौत हुई है जो शिफपुरी कॉंग्रेस के जिला महामंत्री थे गंभीर हालत में उन्हें तीन दिन पहले ही ट्रामा सेंटर में भरती कराया गया था लेकिन आग लगने के बाद मची अफरा तफरी में उन्हें ऑक्सिजन नहीं मिल सकी और उनकी मौत हो गई इस आग जनी के दौरान बड़ी लापर वाही भी उडागर हुई है क्योंकि ICU के अंदर मौझूद फायर से 50 सिलेंडर एक्सपाइरी डेट के थे वहीं कुछ सिलेंडर पर उसके रीफिलिंग और एक्सपाइरी से जुड़े स्टिकर भी गायब थे हलाकि मौके पर पहुँझी फायर बिकेड ने जैसे तैसे आग पर काबू तो पाया लेकिन ये पहली बार नहीं है जब अस्पताल में आगजनी की घटना हुई है साल 2022 में जबलपूर के न्यू लाइफ अस्पताल में आठ लोगों की मौत हुई थी और इससे भी पहले रालुधानी भुपाल के कमला नहरू अस्पताल के पीजेडिक्स विभाग में आग लगी थी जिसमें करीब 10 नवजातों की मौत हुई थी ऐसे हादसों में ज़ादा तर देखा गया है कि अस्पतालों में फायर से जुड़े संसाधनों का आभाग या फिर एक्सपायर होना पाया जाता है ऐसे में एक बार फिर फायर सेफटी नॉम्स के पालन में जुला परवाही सामने आई है उस लिहाद से ये देखना होगा कि मामले में किस तरह का आक्शन लिया जाता है विस्तान यूज के लिए गौलियर से अनिल कौर की रिपोर्ट पहले बोपाल के कमला नहरू अस्पताल फिर जवलपुर में न्यू लाइफ ऑस्पिटिल और अब जैरोग अस्पताल के लगातार हो रहे अगनी कांट बता रहे हैं कि अस्पतालों में फाइर औड़िट के आंकडे जूटे हैं अस्पतालों में कुछ नहीं बदला है चाहे सरकारी हो या फिर निजी अस्पताल पुराने उपकर्णों में होने वाले सौट सर्केट में पहले आग लगती है फिर उसको एक्सपाइरी डेट के फायर सेक्टी उपकर्णों से उसे बुजाने की कोशिश होती है और ऐसे में जरुवत है परशासन ऐसे मामलों को गंभीत असरे और हाथसों को डाले